नमस्कार आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सिक्सा सबकों में हम लोग नियूस की माधमिक उच्चतर माधमिक अक्षा यानि इंटरमीडियेट का व्यवसाय अध्यन विश्र पढ़ रहे हैं तो इस विश्र के अंत्रकत हम लोगों ने अभी तक साथों ख आपको कुछ हमारे से सवाल पूछना होता है कुई बात पूछनी है कुछ अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है जो हम पढ़ा रहे हैं तो आप हम लोग को इस जो मोबाइल नमबर हमने दिया है इस वाटसब नमबर पर आप वाटसब कॉल कर सकते हैं शाम को 6 से 7 बजे के और इसके लावा आप मैसेज की तो आप कभी भी कर सकते हैं ठीक है किसी भी टाइम मैसेज कर सकते हैं यह हमारा इंस्टाग्राम आईडिय है इस पर भी आप हमसे संपर कर सकते हैं तो हमने पिछला मॉडूल पढ़ा था वो था मॉडूल साथ जिसका सीशक था विपण प्र जिसमें कि हमने जाना था कि मार्केटिंग क्या होती है और ये किस प्रकार से जो विक्रय है जो सेलिंग है उससे डिफरेंट है ठीक है इसकी बात की थी फिर हमने जाना था विपणन के उदेश क्या होते हैं उसको कैसे किया जाता है ये सारी चीजे हमने उसमें पढ़ी थी फ मार्केटिंग मिक्स होते हैं उनका ध्यान रखना पड़ेगा इसमें कि मैंने आपको फोर पीस की बात की थी प्रोडक्ट प्राइस प्लेस और प्रोमोशन ठीक है ना उत्पाद मूल्य इस्थान और प्रवरतन इन चार चीजों के हमने बात की थी विपणन मिष्ट कें तरग यह ऐसे सवाल हैं जो कि पिछले कुछ दो-तीन सालों के सब्वेने जो सवाल आये थे जो केस्टन साथे वो मैंने लिए रखे इसके अंदर तो मैंने जब देखा कि इसमें यह हमारा मॉडूल साथ था इसमें से पूरा लगवववववववववववववववववववव अपरेल 2018 की बात करते हैं तो उसमें यह बहुवववववववव्य सवाल है साथ नमबर करमशन कया है और उसके मार्क मिलेंगे आपको जो अंक मिलेंगे वो एक नमबर मिलेगा तो इसमें सवाल क्या है सब एक उलर को घटे वे मूलियों पर विख्रय के लिए प्रस्ताव प्रवर्टन होता है अगला सवाल है यह भी एक नंबर का सवाल है और इसका यह बहुवी कल्पी सवाल है इसमें इसने पूछा है दूद के वित्रण के लिए सबसे उप्योक्त वित्रण माध्यम कौन सा होगा तो जब हम आपके वित्रण माध्यमों की बात कर रहे थे तो हमने पड़ा था कि सून्य इस्तर का वित्रण माध्यम होते हैं फिर एक एकल इस्तर वाले होते हैं जिसमें एक ही बीच में होता है फिर दो इस्तर वाले भी होते हैं तूद के वित्रण के लिए अगर आपकी किताब के साब से हम चले तो सबसे जो उप्योक्त वित्रण माध्यम होगा वो सून्य वाला होगा ठीक है ना सून्य इस्तर होगा क् कि ऐसे समान जो कि जल्दी नश्ट हो जाएं ठीक है जल्दी खराब होने वाले समान हो पैरिशेबल जिसको इंगलेश में बोलते हैं अगर वो प्रोडक्ट्स है आपके पास तो आप उनको अपने ही मलसून इस तरी विद्रमादेम से बेशते हैं इसका मतलब है कि जो उत्प तीन इस तरी वित्रमादेम का उप्योग करते हैं ठीक है ना आम डौर पर लेकिन हमारा इसका जवाब आपको देना होगा सुनिस तरी वित्रमादेम अगला सवाल है विपणन तथा विक्रय के अंतर के किनी तीन बिंदो को समझाएगे तो हमने विपणन और विक्रय की अंतर की बात की थी जब पाट 19 पड़ा था आपका पाट 19 में हमने इस बारे हैं बात की थी कि विपणन और विक्रय में क्या अंतर होता है यह सवाल तीन न सबसे पहला अंतर उसने बताया है विक्रय ग्रहा को वस्तु और सेवां को खरीदने के लिए फ्रेडित करने तक सीमित होता है जबकि विप्णन में क्या होता है विप्णन में विक्रय तो सम्मिलित ही है विक्रय और दूसरी गतिविधियां जैसे प्रवर्तन के उपाई प्रवण कहीं ज्यादा बड़ा है विक्रय फिर विक्रय प्रक्रय समाब्त होने के बाद प्रारम्भ होता है और ग्रहा करता है वह बहुत चोटी से एक्टिविटी है कि अब आपने जब उतादन प्रक्रय शुरूवी वहाँ से प्रारम होकर गरहा को आपने माल बेज दिया, वहाँ तक ही समाप्त हो जा रहा है, जब गरहात ने आपको भुक्तान कर दिया है, ये क्या होता है, ये गरहा की आवशक्ताओं को आप पहले ध्यान से देखते हैं, उसकी च्छाओं के बारे में समझते हैं, उसकी क्य निरंतर चलती रहती है विक्रय क्या होता है विक्रय क्या होता है विक्रय क्या है उत्पात आपने उत्पात का निर्मान किया और उत्पात को ग्रहक को पैसे लेकर बेज दिया अंतरित कर दिया वहां पर खतम हो गई लेकिन विप्णन चलता रहता है विक्रय इसका केंद्र ब ठीक है ना विक्रहे के अंदर आप संतुष्टी को नहीं देख रहे हैं तो ये विप्णन और विक्रहे में तीन अंतर हैं यहीं अंतर आपको इस सवाल के उत्तर में लिखने हैं अगला सवाल है जिसका की सीरल नंबर 19 है इसने पूछा है किसी उत्तपात का मूल निर्धारन अब यह सवाल जो आया है यह बीस नंबर चेप्टर से आया है जो की विप्णन मिश्र वाला चेप्टर है तो मूल निर्धारन जब हम करते हैं प्राइस किसी भी कॉमोडिटी का किसी भी प्रोड किसी भी प्रोड़ाने में आपको कितना खर्चा आ रहा है तो अब अगर उसका मूलिया निकालना है तो आपको देखना पड़ेगा कि आपको मतलशा उस ब्रगार बननाने Layoод के लिए थी यह अगर आपको तंदीर रुपे में बनने के तैयार हो रहा है तो सब्लीम programmers यृ ज्यादा नहीं रख सकते हैं उसके उल्टा अगर मांग ज्यादा है तो आप उसका मूले भी ज्यादा रख पाएंगे अगला है प्रत्योगिता तो आपको मूले निर्धारित करते समय अपने कम्पीटर्स को भी देखना हुगा अपने आसपड़ों के ऐसे लोगों को देखना हुगा जो कि आपके जैसा ही उत्पाद बनाते हैं तो यह मूले निर्धारण में यह भी आवश्या के आपको देखना अगला है विपनन का उद्देश ठीक है आप किस उद्देश के साथ ज जो कि मूलीों को निरंत्रित करते हैं तो आपको अगर कानून ऐसे सरकार ला राखी है तो भी ध्यान में रखना होगा जब अपने प्रोड़क्ट की आप प्राइस तैग करेंगी ठीक है ना सरकार के जो नियम है उनको कुन आपिस निम हैं आपको करना पड़ेगा अगला स का स्वासु कोई इस सवाल इस पूछा पूछा यह क्या रिआ थे ठीक है न उप्षक्ता बस्तों के विभिन बर्गों का शंख्षेप में में बाट कीति वुद्पात के वर्गीकन के हमने बात कि थी तो हम उत्पात के आधार पर उत्पात को दो केटिगरी में बार सकते हैं एक होती है उत्वूकता वर्गिक वष्टव क्या होती हैं वो वस्थव होती है जो परिवारों और अंतियों उभ्भोकताओं के लिए उभ्योग में लाई जाती हैं तो इस वर्ग में क्या किया सकती है आपके जो FMCG प्रोड़क्ट्स होते हैं जैसे किराना वाले ठीक है ना किराना हो गया प्रसाधन हो गया ठीक है ना सुंदर वाले क्रीम साती है इस कपड़े हो गए ठीक है ना इस शारे चीजे Areet उभ्भोकता वस्टु ए तो बोगता जिन उभ्भोकता वस्थों को ख्रेदने में रूच हुआ रखता है उनको फिर फृद्र हम पनेगो के अपको याद नहीं को के इसका कारण यह है कि सुविधा वस्तुे में जो होते हैं कि इसको आप इतना फ्रिकुवेंटली खरीते हैं इतने अधिक खरीते में राथ चीज को के आपको एथिक is Isaac प्रिकार की वस्तुवें बहुत जल्दी नहीं खरीदे जाती है जिससे कपड़े हो गए ठीक है ना कार नियोगस में जूते हो गए ठीक है घर में उपयोक आने वाली अन्य वस्तुवा हो गई तो इन वस्तुव के क्रे का निर्णे जो होता है उसको करने से पहले आपको काफी अपना समय और सक्ती लगाने पड़ती है क्यों क्योंकि हो सकता है कि कुछ खास तरह के कपड़े आपको खरीदने हो आपको उसके लिए दूसरी जगे भी जाना पड़े ठीक है ना तो जो क्र सिर्फ रिकार की वस्तुव हैं वो हैं विशेष्ट वस्तुव हैं यह क्या होती है तो यह जो विशेष्ट वस्तुव होती है यह कुछ इनके अंदब विशेष्ट गुण होते हैं और क्रेता इन्हें खरीदने के लिए विशेष्ट प्रयास करता है ठीक है ना इसमें कार स बहर नतन हें तो वह दूसरे शहर भी जाता है छाथा थिका है одस तरी भीकेक करण आता थे जो 誌त वस्तु होती हैं तो इस त्रत के अंदर महेंगी होती हैं ठीके की वस्तु के ओल दारं आप डे सकते सी टी वी हो गया ठीके नहीं गाड़िया कोगी केमरे हो यह सारी की सारी विशिष्ट वस्तू के अंतरगत आती हैं तो यह बात हमने कर लिए यही चीज आपको इसके अंदर लिखनी है जब आप भुगता वस्तू की बात कर रहे हैं अगला सवाल सबसे जो लास्ट बाद है अप्रेयल 2018 का वहां 39 और इसम泛े सवाल है यह जो सवाल ही जह चैता है और इसमें आपके वीकलप रहता है düş service दूंबर वाले सवाल होते हैं के बिन भीन पहलों को मेत्व देते हैं, जो बहुत सारे producers होते हैं, हमने विपना नावधारणा की जब बात की थी, कौन कौन से concept चलते हैं विपना नावधारणा में, तब हमने आपको बताया था, तीन चार, जो हमने बात की थी, उसमें बताया था एक एक उत्पादन अवधारना होती है, जिसमें कि उत्पादन पही जोड़ दिया जाता है, फिर एक उत्पाद अवधारना होती है, जिसमें कि उत्पाद को लेके आप चलते हैं, फिर एक विक्रय अवधारना होती है, जिसके कि अंतरगत आपको क्यों बेचने से मतलब होता है, फिर हमने विपणन अउधारना की बात की थी जिसमें कि आप गरहा की संतुष्टी का विधान देते हैं उस चैप्टर के अंतर हमने विप्णन प्रभंध दरशिन की बात की थी, उसी में यह उधारणों वाली बात आई थी, ठीक है न, यह आप अराम से लिख सकते हैं, अगला सवाल है, फिलिप कोटलर, जो की मार्केटिंग के गुरु माने जाते हैं, उनके अनुसार विप्णन म इस उन यंतरणी परिवर्तन सील अविवयों का सहु है, जिनका परियोग फर्म क्रेता की प्रतिग्रिया को प्रभावित करने के लिए करती है, तो इन अविवयों को आपको संक्षेप में समझाना है, इसमें कुछ नि करना है, आपको इसमें प्रोड़क्ट, मतलब उतपा अवियों के लिए अवियों का मतलब है, वही जो चार कमपोनेंट हैं, जिनको कि मैं 4P कहा राता, ठीक है ना, आपको किताम में 4Ps लिखे हैं, वही 4Ps आपको यहां पर लिख देने है, ठीक है ना, उतपाद, मोल्य, इस्थान और प्रवततन, इस्थान से मतलब हमारा विद् और घटक की बारे में याँ पर आपको बता रहा हैं तो यह 6 नमर का सवाल था बहुत आसान था अगे बढ़ते हैं अपरेल 2019 का प्रिशन पत्र हम देखते हैं सबसे पहला सवाल आया हुआ है 250 मिली लिटर की बाल के तेल की बोतल में 25 प्रतिशत अत्रिक तेल निम्न में से प्रवरतन का कौन सा साधन है तो आप क्या दे रहे हैं आप 500 ml की जो बोतल है उसमें 25 प्रतिशत फ्री दे रहे हैं तो इसको बोलते हैं बोनस क्या बोलते हैं इसको कि आप कुछ बोनस ओफर दे उत्पादक द्वारा उत्पादों का उत्पादक द्वारा स्वयम के करमचारियों के द्वारा विक्रह क्या है जब उत्पादक अपने करमचारियों की मदद से माल को भूखता तक बेज देता है बीट में किसी भी प्रकार के मध्यस्त जो होते हैं वो सूनिय फोते हैं तो उसको बोलते हैं सुननि इस्तरी विद्रन माध्यम घ्रैत का स्कार बिच वीचुन नहीं है किया ज़ा रहा है तो मार्केटिंग के अर्थ एक तो हमने अगर आप आम भाशा में बूलें तो विप्रण क्या होता है वो विवसाइक गतिविधियों का निश्पादन है जिसके द्वारा विभिन वस्तुएं और आप पुर्ती सेवाएं उत्पाद करता से उत्भोगता तक आसानी से क्रतिविधियों का निश्पादन ही विप्रण होता है ठीक है और अगर हम इसको एक स्टेंडर्ड डेमेशन में देखें तो अपमेरिकिन जो मार्केटिंग असोशीशन है उसके अनुसार विप्रण क्या है एक संगर्णारात्मक प्रिया क्रिया कलाब है और निर्मान संप इसको की आप प्रवर्तन भी बोलते हैं जिसमें विज्यापन होता है विक्रयकला होती है और साथ में मूले सही कीमत गरह को सही कीमत प्रदान करने के लिए तथा गरह के साथ लाश्ट बाताती है संबंद की ठीक है ना उसके साथ संबंद को भी इस तरह व्यवस्तित तरह मुलने अंतरत रखना इससे गमपनी जो संस्थ है और उसके जो पन्दारी हैं उन दोनों को लाब हो तो इस विक्रयकलाय को मिलां की ही आप विप्ड़न बनाते विपड़न बनता है अगला सवाल है विक्रयकलाय का परतर्थम चिरन होता है संभवना तलाशना जब हम बात क रहे थे विक्रय कला वाले चेप्टर में तो विक्रय कला के अंदर हमने देखा था कि विक्रय प्रिकरिया जो होती है जब प्रोसेस आप सेल जब करने जा रहे हैं बेशने जा रहे हैं माल को तो आप कैसे होता है पहला चरौन उसका क्या होता है विक्रय कला का सबसे पहला होत प्रस्तूतिय उप्रदर्षन संकाउ . यानिकि उसको कज़कर डाउट पत्या है तो उसके उपर- उसके उपर आप क्लैर → प्रेल्डी अंको रिजॉल् विर्ट ले अंगनेगर के पक्रेल को पूर Ton का संग्षेप में वर्णन कीजिए इसने पूचा है कि विपढन के उद्देश्य क्या है वो बताने हैं आपको ठीक है तो मार्केटिंग के उद्देश्य थे हमने पार्ट 19 में पढ़े थे जो कि इस प्रकार से थे ग्रहाकों को संतुष्टी प्रतान करना महांगमे कि ग्रहाकों को अधिक कुणवत्ता का उत्पाद उपलप्त कराना संगठन की ख्याति का निर्मान करना लाभकारी विक्री की मात्रा को बढ़ाना ठीक है न तो यह सारे जो हैं विपढन के उद्देश्य हैं इनको आप ऐसेडिस बता सकते हैं ठीक है न क्योंकि बहुत आता है संगठन की ख्याति का निर्मान करता है मतलब उससे क्या होता है अगर आपकी विप्रण व्यवस्ता अच्छी होगी तो आपका जो सनगठन है आपकी जो कंपनी है उसकी प्रसदिय को स्वाल यह शत्किते होगी ऑसके बारे में लोग ज्ञादा से ज्ञाधा जाने लंबा देना चाहिए, अगर इसमें क्या पुछा है इसमें क्या पुछा है इसने क्या, क्या विपडन तफ विपडन तत् 어떻 विक्रए परिया वाची सब्द हैं आप बताइए, बिल्कुल नहीं है, ठीक है ना विपडन और क्यो mo मा बसी नहीं है उत्तर के समरतन में आपसे कारण मांग रहा है ना पांच कारण मांग रहा है आप इसके च्छे कारण डिख दीजिए ठीक है ना कौन-कौन से थे तीन में आपको भी दिखाए ता भी बात कर लेता हूं आगे कौन कौन से थे ये था हमने इन तीनों की बात कर ली थी कि गरहा को वस्तुओं खड़ितने के लिए प्रड़ित करने तक के वल विक्रय सीमित होता है जबकि जो विप्णन होता है वो ना के वल उत्पात को बनवाता है उसमें प्रवर्तन के उपाय सामिल होता है विप्रन शो आवश्कता ही इसके केंद्र बिंदु होती है जिसके चारों विप्रन की गतिविदियां घूमती हैं तो यह इंशूर करता है कि आप गरहाक के साथ एक relation मना लें संब्ध मना लें तो जब संब्ध मन जाएगा तो गरहाक आपके पास भार बार लोटेगा को क्या हो === दिर्व कालिन लाप राप्त होगा आपके छोटे अवधिगी नहीं सोचेएगे विकर ऐसे क्या होता है इसकी सारी गतिविदियां तैयार के इंगे उतपात के चारों तरफ घूमती है ठीक है तो इसका मेन उब्जेक्टिव होता है वह उतपात के ही चारों तरफ घुमता है, जबकि विप्णन क्या होती है, एक संगठित तरीका है, संगठित तरीका है, जिसके द्वरा दिर्ग कालिन उद्देश जैसे गरहा को बनाना और उसे बनाए रखना होता है, ठीक है न, कि इसमें उत्पात की बात नहीं होती है, बतकि साथ साथ गरह की बात की जाती है, मतलब ये उत्पात सेंट्रिक हो गया, उत्पात के ही चारों तरफ घुम रहा है, ये गरहा के चारों होनता है, ठीक है न, गरहा को खुश रखना, उसको बनाना और उसे बनाए रखना, ये सारी चीचे विप्णन में सम्मिलित होती है, विक्रेता की परशुक्ता परबल देता है, ठीक है न, ये छे साथ आप कारण लिख देंगे, छे कारण लिख देंगे तो आप जो विक्रे और उसने अंतर पूछा है विप्णन की बीच में, वो लिख सकते हैं, ठीक है न, कोई कारण, पांच कारण दे सकते हैं कि क्यों विप्णन और ये पूछा था ये भी वही बात कर रहा है, विप्णन मेंसर की बात कर रहा है, उन नियंच्रण विचे सकते हैं, ये तो यहांपर आप 4 पीस भोटेंगे हैं उसमें से कोई से विचे हैं, आप सilकुतिया है, मूलीया और इस्थान समा दिजिए। है न आप इन तीरू को समझाएंगे तो चल जाएगा ठी कि न आपको तीन ही पी समझाने आप प्रवर्तन ना भी समझाएं तो भी सलेगा क्योंकि इसन तीनIl अजया पूछन NO । अगर आपको लगए तो आप 4 द चारों में समझा सकते हैं ठीक है यह बड़का करता है। तो उसमें कुछ नहीं था उसमें आपको मिस्र बताना था अब हमने जो साल है उसकी बात कर रहे हैं क्टूबर 2019 के सवाल की बात कर रहे हैं सबसे पहला जो सवाल है वह एक नम्र का सवाल बहुई कलपी है पूछा गया है वह भूकता वस्तों के विक्राय के लिए वित्रण का कौन सा माध्यम सबसे उपयोक्त रहता है अगर आपको भूकता वस्तों की कंजूमर गुड्स भीजनी है किराने वाली वस्तों आप जहां से लेते हो वह भीजनी है तो सबसे अच्छा माध्यम रहता है तीन स्थरी माध्यम ठीक है न अगर आप रितामें पढ़ेंगे तो आपको याद आजा लेगा अगला है विप्णन की वो कौन से उधारणा है जिसके अनुसार बड़ी मात्रा में वस्तुन का उत्पादन कर और उत्पादन के लागत को कम करके लाब को बढ़ाया जा सकता है तो यह जो अधारणा कहलाती है जो कि उत्पादन की ओपर ही डिपेंड करती है उत्पादन के लागत को घटाने और उत्पादन को बढ़ाने बड़ी मात्रा मुद्पादन करना यह बोला गया था ए वाले में उत्पादन वतारना में तो यह इसका सही जवाब होगा अगला सवाल है जो कि तीन नंबर का है जो कि क्या है निम्ण के अधार पर विग्यापन और विक्रयसमवर्धन में अंतर समझाईए तो विग्यापन, एड़ोटाइजिंग और सेल्स प्रोमोशन ठीकिना सेल्स कैसे आप बढ़ाते हैं उन सब के बीच में आपको अंतर समझाना है ठीकिना किस किस बिंदों पर उद्देश प्रभाव और प्रकर्ति के अधार पड़ी पिल्कुल हमने यही चीज पड़ी थी मैंने आको बताया थ कि उद्देश के अधार पर विग्यापन क्या होता है विग्यापन का उद्देश होता है उत्पात के लिए सकारात्मा पक्ष का निर्मान करना जबकि विक्रय प्रवरतन का उद्देश क्या होता है गरहा को उत्पात को क्रय करने के लिए प्रोच साहित करना प्रभाव वि विख्री को बढ़ाने में सायक होता है प्रकर्ति के साब से करते हैं तो विख्यापन की प्रकर्ति आवर्ति आवर्ति मतलब ऐसी चीज जो की एक नियमित अंतराल पर हो रही हो ठीक है ना बार बार हो रही हो वो होता है विख्यापन और जो विख्यापन प्रवर्तन है वो ग यह गहरा वड़ती है कुछ आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं कि अगले साल भी आपको करना ही करना पड़ेगा ठीक है और एक बार की संप्रिशन प्रकरिया होती है तो यह तीन चीजे हैं इसके आधार पर आप देखे आपना और विक्रय प्रवर्तन में अंतर समझा सकते ह विक्रय प्रवर्तन और विक्रय समझा थी अगला है संक्षेफ में समझाईए क्रययोगी वश्त्वें और विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष तो उसमें आपको यी चीज मैंने आपको पढ़ाई थी और अभी इस वीडियो में भी आपको बात कर रखी है इसके बारे में अगला है विप्णन के उद्देश्यों को संक्सेट में समझाईए यह भी हम बात कर चुके हैं पहले एक सवाल ऐसा आया था यह पांच नमबर का स सबस्के हैं अगल से उपकरणी के ना था करना चाहिए आप यह करने की जरुएं अगर यह कर रहे हैं तो इसको करने के जरुएं और यह थे मसफ कर सकते हैं सबसे må content है इसाइं है विप्णन मिस्र से क्या व्योष्यना कीजिए तो یہ बहुत ही महत पूर्ण है हमने तीनों अभी जो पेपर देखे उन तीनों में फोर पीज वाला सवाल आ रहा है तो बहुत अच्छा टॉपिक है छह नंबर आपको तुरंट दिला देगा मैं आपसे प्राहतना करता हूं कि आप यह जरूर पढ़ ले फोर पीज जरूर तयार कर ले ठी घटकों यानिकी प्रोड़क्त प्राइस प्लेस प्रमोशन ठीक है ना उत्पाद मुल्य स्थान और प्रवर्तन इनके बारे में बात करने है बहुत इज़ी है ठीक है अगला है विक्रिया करता का कारी एक जटिल और चुनोती कून कारी है जिसके लिए शारिरिक और मानसिक कुणों का मिश्रन आवश्चक है यह हमने बात की थी जब विक्रिया करता कि कुछ कुनों के बारे में हम बात कर रहे थे एक सफल विक्रिया करता में ज़रूरी किनी चार कुणों को समझाईए कोन-गोन से कुणा आप समझा सकते हैं प्रभावसाली वेक्तित होना चाहिए वो प्रभावसाली होना चाहिए दूसरा उपर ईफेक्ट ड़ना चाहिए तो डिमागी रूप से बहुत अच्छा होना चाहिए टीक है किसी पेकार की मांशिव्ट्रै नहीं होनी चाहिए उत्तम वहवार होए वह वहे वहवार उसको अच्छा करना को ज़रोरी है तो अगर आप भी से चीजों को समझा पाएंगे और अपने जी काम है उसको अच्छे से तरीके से कर पाएंगी अर Sense प्रेशन और अपनी बातों को दूसरों तक क्योंठेस काना है वो में उसको अना अगला है द्रणता तो वो जो बात अपनी बताता है उस पर उसको द्रण रहना चाहिए ठीक है ना तो यह सारी चीजें एक अच्छे आदर्श विक्रे करता के अंदर होनी चाहिए ठीक है ना इस प्रकार से हमने जो पूरा जो पेपर से तीन वो देख लिए हम कि अंदर कॉन से मिल जाएंगे ठीक है ना अब अगर आपको कुछ से सम्मंदित सवाल है कुछ पूछना हो तो साम को छे से साथ बज़े की बीच हम को कॉल कर लीजेगा ठीक है ना बात कर लेंगे आपको समझा देंगे अकर कुस्स समझ में नहीं आ रहा होगा और मैसेज तो आप कभी भ को जरूर शेयर कीजेगा धन्यवाद थैंक यू